नमस्कार TV9 भारतवर्ष के डिस्टर्ट प्रिट्फॉर्म पे आपका सौगत है बिहार चुनाव में तीसरे चलन का चुनाव परचार आज खत्म हो गया चुनाव परचार के आखरे दिन नितीश कुमार ने मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने बड़ी बात कह दी उन्होंने कि रैली को संबोधित करते हुए लोगों से कहा कि यह उनका आखरी चुनाव है और उनको जिताने के लिए लोग वोट करें आखरी चलन के दौर में जब चुनाव आखरी दौर में जा रहा है उस वक्त नितीश कुमार का यह बड़ा बयान अब जो साथ तारीक को जो वोट सीटों पे जनता वोट करेगी इस पूरे चुनाव में कैसा महौल बनने वाला है किन इलाकों में वोटिंग होगी और उनका समिकरन क्या है किन पार्टियों की साग दाव पे लगी है इन सारी चीजों पे चट्चा करने के लिए हम सीधे बिहार से जुड़ेंगे पंकश कु संथ से चीटों पे जनता मदधन करेगी इसमें सबसे हैां मेरे च्याल से चौबिस सीटें हैं आप इस पूरे इलाके में घूम रहे हैं वहां के लोगों से बात् cheat कर रहे हैं क्या लगता है कि सीधे मैं क्या समीकरन धने वाला है वहांके लोग को मूड क्या है कैसी राजनेतिक विसाथ वहां पे बिचाई जा रही है क्या कहते हैं आप जी तीसरा चरन का मद्दान का जो समय है वो कुछी देर बाद अभी खतम हो जाएगा और प्रचुनाव प्रचार भी खतम हो जाएगा और परसों मद्दान होने वाला है जाहिर तोर पर यह ब संत्री हैं वो भी चुनाव मैदान में हैं उनकी प्रतिष्ठा दाव पर लगी है मैं आपको बताओं अगर कोशी की बात करें जो बेहत चर्चित सीट की कुछ बात करें तो सिभर से आनन्द मोहन जी के बेटे खड़े हैं सहर्षा की बात करें तो सहर्षा से खुद लवली की आनन्द खड़ी हैं अगर आप पूर् निया सदर की बात करें पूर्निया सदर से जो शिटिंग व्यंड़े बीजैपी के वो खड़े हैं अगर आप अरड के अधिक चस्प दिखाई पड़ रहा है विवेक और मैं आपको बताऊं अगर मुद्दे की बात करें तो यहां कई मुद्दे एहम हैं अगर कुछ मुद्दों को जो मेरी बात हुई है लोगों से अगर मैं उसका जिक्र करूं तो यहां पलायन बहुत बड़ा मुद्दा है जो लोग क उसको लेकर के काफी परिशान है और दूसरी बात बताऊं एक बहुत दिल्चस्प जो यहां भी नजर आ रहा है लोग कहते हैं कि अफसर साही से भी वो परिशान रहे हैं अफसर साही को लेकर के जो ब्लॉक लेवल पर प्रखंड लेवल पर जो उनको दिक्कतों का सामना बात हुई है वो अपने जमीन की रजिस्ट्री के बाद जो म्यूटेशन की प्रकिरिया होती है वो इतना कॉम्प्लिकेटेड इन लोगों को लगने लगा है उसका अकसर लोग जिक्र करते हैं कि किस कॉम्प्लिकेशन से उनको गुजरना पड़ता है पर मैं आपको बताऊं कई लोग ऐसे भी मिले हैं जो एंडिये सरकार का जो डेवलप्मेंट का काम है चाहे सडक की बात हो चाहे बिजली की बात हो चाहे अस्पताल का बात हो उसका भी जिक्र करते हैं प्रधान मंत्री जन अहार योजना का भी जिक्र करते हैं तो विवेकिये मैं कहना चाहूंगा कि सिमांचल का जो इलाका है अगर प्रमुक मुद्दा का है तो CEA, NRC है, पलायन है, घुसखोरी है, ब्लॉक लेवल पर भरस्टाचार है जो की NDA के बिपक्च में जाता है और अगर NDA के पक्च की बात करें तो प्रदान मंत्री जनहार योजना है, उज्वला योजना है, इं चरन के मद्दान का प्रचार कुछी घंटे में समाथ होने वाला है, और ये जो निरनायक दौर है, ये जो निरनायक चुनाओ प्रचार की जो घड़ी है, अब कुछ समय में जरूर खतम हो जाएगी, लेकिन जो कॉंटेस्ट है, वो ट्राइंगुलर से कहीं जादा है, क्यो बार-बार अपनी सभाव में इस बात का एहसास कराते हैं, कि 17% जो मुस्लिम मत दाता है, उनका ये कहना है, कि तुम आरजेडी से मत डरो, तुम यूपी ए कॉंग्रेस से मत डरो, वो तुमें डराते हैं, अगर तुमारी आवादी 17% है, तो जो सरकार है, उसमें भागीदा ही खोजो, तो जाहिड तोर पर ये जो संघर्स है, वो बहुत दिल्चस्प दिखाई दे रहा है, कुछ देर में जो प्रचार की प्रकिरिया खतम होगी और परसों मत दान होने वाला है, जी विवेक, पंकर जी, इस बार के चुनाव में सिमांचल के साथ में कोसी इलाके में में भी वोटिंग होगी, कहा जाता है कि जिसने जीता कोसी और सिमांचल उसने बिहार जीता, तो इस बार कोसी का क्या सम्मिकरन है, हम अगर देखें तो इस पूरे इलाके में सिमांचल और कोसी में महा गटवंदन और NDA की बीच तो मुकाबला है ही, उसके साथ में कि प्रभाव है, असर है, उनमें क्या चोतर्फा मुकाबला होने वाला है, और अगर ऐसा मुकाबला है, तो आपको क्या लगता है, कि कि सबसे जादा फाइदा देख रहा है, किस पार्टी को सबसे जादा फायदा होगा, यहां पर क्या जो नए, जैसा कि आपको आप बता रहे थे कि 2015 में जेडियू और बीजेपी अलग लग लड़ी थी तो इस बार साथ आ जाने के बाद से क्या नए समिकरन बन रहे हैं वहाँ पर देखे विवेक ये सच है कि कोशी और सिमान्चल क्यों बहुत इंपोर्टेंट है ये इस बात में कोई शक नहीं 78 सीटों पर चुना होना बाकी है महज 48 घंटे बच गये हैं ये मैं आपको बता दूं 48 घंटे से 50 घंटे का समय बचा हुआ है जाहिर तोर पर तीसरे चरण पर निगाहें तमाम पाटियां हैं उनकी लगे हुई हैं अभी थोड़ी देर पहले कॉंग्रेस के प्रवक साब था कि वो चुनाव को कमिनल बनाना चाहते थे लेकिन हमने उन्हें बनाने नहीं दिया उसमें उन्होंने मुंगेर का भी जिक्र किया तो जाहिर तोर पर अगर रंदीप सुर्जे वाला की बात करें जो कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ता हैं और महागटवंदन के इंपोर्टेंट एलाई हैं तो उनकी बातों से ऐसा लग रहा था कि वो जिस तरह का चुनाव चाहते थे उसी तरह का चुनाव हुआ है और उन्होंने बार-बार मुंगेर की घटना का हवाला दिया उसका जिक्र किया और उन्होंने कहा कि मुंगेर की घटना की वज़े से बीजे पी और एंडीए बेहर डिफेंसिब दिखा और इसलिए इधर जो है उन्होंने polarization की कोशिस नहीं की जहाँ तक कोशी का सवाल है तो मध्हेपुरा जिले की बात करें सहरसा जिले की बात करें सुपॉल जिले की बात करें सुपॉल से उसी इलाके से बिजेंदर यादव आते हैं जो NDA में उर्जा मंत्री हैं उनका छेत्र माना जाता है सहरसा से खुद लवली आनंद खड़ी हैं सीवहर से उनके बेटे खड़े हैं चेतन आनंद तो इस तरह के कई important लोग हैं और वहाँ पर EBC मददाताओं का percentage काफी अच्छा है ये भी मान कि उन्होंने 34% उम्मिदवारों को seat allocate किया है जाहिर तोर पर जिस वज़ा से वो हारते थे किसी जमाने में वो लालू जी उन्हें जिन कहा करते थे तो उन्हें लगने लगा है कि 15 साल बाद वो जो वर्ग है वो हमारे पास आ गया है लेकिन मैं आपको बताऊं कि result के आता है परिनाम के बाद ये साफ जाहिर हो पाएगा पर जहां तक कोशी का सवाल है जाहिर तोर पर बेहत important जगह है जहां तक सिमान्चल का सवाल है तो सिमान्चल में असुद्दिन ओवैसी important factor है लजेपी भी है यहां पर उपेंद्र कुसवाहा की भी पार्टी है वो भी यहां पर खड़ी है लेकिन अगर मुख तोर पर मुकाबला कहें कि यह मुकाबला चौतरफा यहां पर नहीं है त्रिकोनिय जरूर है एक फैक्टर असुद्दिन ओवैसी का है दूसरा फैक्टर महागटवंदन का है और तीसरा एंडिये इनी तीनों में मुख मुकाबला है जहां पर की बातें अपसर साही यह तमाम ऐसे मुद्दे एक तरफ हैं जो भी पक्षी लगातार उठा रहे हैं बेरोजगारी के मुद्दे भी उठा रहे हैं वहीं एंडिये कह रहा है कि जिस तरह से उसने 15 साल में डेवलप्मेंट किया है स्टेट को आगे बढ़ाया है वह लगाता चल की बात करें यहां भी फ्लर्ड जो है वह बहुत समस्या पहुंचाता है लोगों का फसल काफी बरवाद होता है यह भी एक बहुत महत्पूर्ण मुद्दा है साथी साथ आप कहें मुस्लिम मद्दाता भी यहां पर बड़ी संख्या में हैं तो जाहिर तोर पर यह तमाम होता है क्या वह गोलबंद होकर के वोट करते हैं या पिछली बार की तरह जैसे उन्हों बहुत सारे मद्दाता उन्हें जेडीयू को भी वोट किया था वह डेवलेप्मेंट को प्रीफर करते हैं या तेजस्वी पर भरोसा दिखाते हैं यह देखना बहुत दिल्चस्प हो है अच्छा खासा असा रखता है अलपसंख्यक समुधा के वोटर्स पे कई सारी पार्टियां दावा जता रही है इसमें महां गडवंदन भी है इसमें चराग पासवान की पार्टी एलजेपी भी है इसमें ओवैसी की पार्टी है जो अपेंद्र को सुहा के साथ में रही है वहाँ पे विवे कि ये आपने जो पोलेराइजेशन की बात की मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जाहिड तोर पर जिस तरह से असुद्दीन ओवैसी का इंपक्ट सिमांचल में दिखाई पड़ता है और जितने प्रत्यासी तकरीबन 22 प्रत्यासी उनके मैदान दिखाई पड़ता है और वो बार बार यही बात कहकर के लोगों से अपील कर रहे हैं कि उन्हें वोट क्यों दिया जाना चाहिए क्योंकि वो इस बात पर जोड़ डाल रहे हैं कि जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागेदारी उनका कहना है कि 17% मत दाता हैं हम डर स किसी के पीछे क्यों चलते हैं सिमांचल पर सिमांचल में जहां तक मुस्लिम मत दाताओं का सवाल है तो उनकी संख्यां बहुत जादा है और उसका इंपक्ट बहुत जादा पढ़ने वाला है लेकिन अगर आप कहें कि उस उस वोटर्स पर कौन जादा आधिकार दिखा रह कि क्या ये लोग गोलबंध हो करके वोटिंग करते हैं या उनका वोट बढ़ता है अगर वोट बढ़ता है तो जाहिड तोर पर इसका फाइदा एंडिये को जरूर मिलेगा मैं यहां पर आपने चिराग पासवान की बात की है तो लजे लजेपी का प्रभाव लजेपी के उमीदवार दो तीन सीट पर जरूर ताकतवर नजर आ रहे हैं कस्वा की बात करें वहां पर वह ताकतवर नजर आ रहे हैं ऐसे दो सीटे और हैं विवेक लेकिन अगर आप बाये लार्ज बात करें कि यहां पर मुख प्रतीदवंधी कौन है तो असदीन व्यसी एक अब लिम मद्दाता जो परसों मद्दान होना है यह देखना दिल्चस्प होगा कि क्या पूरे सिमान्चल में उनका मन एक है या कंस्टिच्वेंसी वाइस वे फैसला करते हैं कि वह उम्मीदवार को चूज करेंगे या उनके प्रेफरेंस में पार्टी होगा किस तरह से मद्दान करेंगे यह रिजल्ट के बाद साफ तोर पर सामने आएगा विवेक पंकर जी सीमांचल के इलाके में ओवैसी की पार्टी का च्छाखसा प्रभाव है और इस बार पूरे चुनाओं में ओवैसी ने सीय और इनारसी का मुद्धा काफी इस मुद्धे को काफी हवा दी अपनी जन्सवाओं में लोह को समोधित कछते हुے सरकार केंद्र सरकार को ल gobierno बीजेपी को लिए वहीं बीजेपी की निकाए योगी योगी आदि तनात यूपी के सीम कठीयार में रैली करते हैं और कहते हैं कि यहांसे बुस पैटियों को खदे दिया जाए गा बाहर निकाला जाए गा और इसी मसले पर हलाकि परशानी होती है जेडियू को जब नितीश कुमार को यह कहना पड़ता है कि इस देश में किसी को बाहर नहीं निकाला जाएगा लोग भर्म फैला रहे हैं तो यह एक अजीवो गरीब सी स्थिती बन जाती है क्या आपको लगता है कि शुनाव में वैसी ने जो कोसिस की है C.A. और N.R.C. के मुद्दे पर लोगों को अत्रंकत समुधाय को अपनी तरफ करने की या B.J.P. की जो कोसिस है कि इस मुद्दे पर एक स्ट्रॉंग मैसेज देने की ताकि बाकी के वोटर्स जो हैं उनके पाले में आए तो क्या आपको लगता है यह एक मुद्दा है वहाँ हम दिखाई परता है कुछ लोग कहते हैं कि वो काफी टाइम पहले यहां पर आये थे और उन्हें अगर घुस पैठिया कहकर के निकाला जाएगा तो उनके साथ बेहत गलत होगा और जिसको असुद्दीन वेसी ने भुनाया भी अगर कुछ दिन पहले की बात करें जब यो उन्होंने कहा था कि किसी भी घुस पैठिये को किसी को भी बाहर नहीं निकाला जाएगा तो जाहर तोर पर देखिए यह एक एलाइंस है उसमें कॉंट्राडिक्सन इस मुद्दे को लेकर के शुरू से दिखाई पड़ता है योगी आदितनात काफी हाट स्टैंड लेते है जेडियू का स्टैंड डिफरेंट जरूर है लेकिन एक बात सच है कि दोनों एंडिये के इंपॉर्टेंट लाई हैं और बिहार में नितिश कुमार के नितरुत में चुनाओ लड़ रहे हैं तो ये बेहद इंपॉर्टेंट मुद्दा है इनर कॉंट्राडिक्सन जरूर है जो कभी-कभी उभर कर सामने आता है अगर सिमांचल की बात करें तो सिमांचल में ये इंपॉर्टेंट मुद्दा है और इसलिए ये कॉंट्राडिक्सन उभर करके सामने आया है क्योंकि मुस्लिम मद्दाताओं को रिजाने की कोशिश है जेडियू नहीं चाहता काम इलाकों में जहां जहां भी मैं गया हूं वहां पर सीए एनर्सी इंपॉर्टेंट मुद्दा है लेकिन अगर बीजेपी के परस्पेक्टिव से देखा जाए उनका पॉइंट ऑव यू देखा जाए तो इस बार बीजेपी के काफी सारे तकरीबन 23 से जादा 25 से जादा जो हैं उम्मिदवार चुनावी मैदान में है तो बीजेपी के लिए भी ये बेहद इंपॉर्टेंट है 2015 में भी बीजेपी काफी संख्या में यहीं से जीत कर आई थी 2010 में भी उसके काफी उम्मिदवार जीते थे इसलिए बीजेपी को अपने कंस्टिचुएंसी को एड् तो किसी को भी बाहर नहीं निकाला जाएगा जी विवेक पंकर जी आखरी दौर में 78 सीटों पे चुनाव हो रहे हैं अगर 2015 में इन सीटों के बारे में जानकारी इकटा करें इनके बारे में पता करें तो पता चलता है कि 2015 के चुनाव में बीजेपी और जेडियू अलग-अल में 54 सीटें आर जो जेडियू का अलाइंस था RJD और कांगर्स के साथ इन सीटों पर सब्सेजादा सीटें जीती ठीवान 44 सीटें जीति महागडवंदन ने वहीं जेडियू ने तक्रिवन 23 सीटे जीती थी और बीजेपी ने भी 20 सीटे हासिल की थी अब हालात अलग है एंडियू में जेडियू भी है बीजेपी भी है अब इन दोनों के साथ आने की वजह से क्या आपको लगता है एंडियू को फाइदा मिलेगा 23 सीटे जेडियू की बीजेपी की 20 सीटे और एक कुल मिलाकर 78 सीटों पर इन दोनों का घटवंदन क्या आपको लगता है कि एंडियू पाइदे में हैं एंडियू को सीटों का फाइदा होगा इस बार कि जिया अपने ठीक कहा अगर साल 2015 के चुनाओं की बात करें तो जेड सीटों पार्टी को मिला था जिसमें 23 सीटे जेडियू को मिला थाँ जहिएड तोर पर और इसमें एक बड़ा फैक्टर यीबीजी कहबी था मुसलमान के सामने मुसलिम मद्धाता हूं के सामने कोई कन्फ्यूजन नहीं था क्योंकि जेडियू और आरजेडी दोनों एक साथ मिलकर के चुनाओ लड़ रहे थे जो और नितीस उनका चेहरा थे नितीस मुखमंत्री होंगे तो इसको लेकर करके और कॉंग्रेस भी साथ थी तो मुस्लिम मद्दाताओं का एक बड़ा बर्ग ने उनको वोट किया था और कही वज़े रहा कि 78 सीटों में 54 सीट जीतने में काम्याब हुए थे लेकिन अगर आप लोग सभा चुनाओ की बात करें तो कॉंग्रेस जो एक सीट जीत पाई थी चालिस में से 49 सीटें एंडिये जीती थी और एक सीट जो कॉंग्रेस जीत पाई थी वो सिमांचल का ही सीट था लोग सभा का सीट तो 2015 के बिधान सभा चुनाओ के ठीक इतर उलट परिनाम सामने आया था लोग सभा चुनाओ में तो यह देखना बहुत दिल्चस्प होगा मैं बार-बार वही कह रहा हूं कि EBC मद्दाताओं का रुजान के आभी भी नितिस कुमार के तरफ है क्योंक से अगर नितिस और RJD एक साथ होते हैं तो मुसल्मान मत दाताओं के सामने कोई कंफ्यूजन नहीं होता साथ में अगर कॉंग्रेस आ जाती है तो तो जाहिर तोर पर लेकिन यह जो 2020 का चुनाओ है वह 2015 से कंप्लीट उलट है पहले नितिस महागटवंदन में थे अब 2020 में जनता के सामने आये तो फिर से वह अंडिये में आ गए तो यह देखना बहुत दिलचस्प होगा कि कोसी रीजन में जहां ईबीसी बहुत इंपॉर्टेंट है तो क्या ईबीसी स्टिल एंडिये के तरफ इंटेक्ट हैं उनके वोटर इंटेक्ट हैं फिर मुसलिम मद्दाता का भी जो जे डि ho है जो ज dwell लए कि इतना मदर्सा खुलवाया इतना इस्कूल खुलवाया महादलित के बिस असात मुसल्मानों के लिए काफी प्रॉग्रेसिव डवलम्मेंटल डवलम्मेंट के काम किये तो क्या मुस्लिम मदाता जो हैं उन पर उसी तरीके से भरोसा जताते हैं ये देखना बहुत दिल्चस्प होगा इसलिए जो आपने कहा कि 78 में से 54 सीटें उनके पास थी उनके पास इसलिए थी क्योंकि जेडियू आरजेडी और कॉंग्रेस का एक फॉर्मिडेबल एलाइंस था लेकिन इस चुनाओं में जेडियू अब बीजेपी के साथ आ चुका है तो चुनाओं परिनाम के बाद जो रिजल्ट आएगा उससे साफ जाहिर हो जाएगा कि मद्दाताओं का रुजहान किदर रह है लेकिन कई मुद्दे हावी हैं और मद्दाताओं का रुजहान किस मुद्दे को लेकर के किस तरफ होगा विवेक यह देखना बहुत दिल्चस्प होगा मुकाबला सीमान्चल और कोसी में मुख्य तोर पर त्रिकोनिया है लेकिन कई जगए चौतरफा भी देखने को साम पंकर जी जी हां धन्यवाद तो बिहार चुनाव अपने आखरी दौर में है तीसरे और आखरी चन की वोटिंग साथ तारीक को होगी दस तारीक को चुनाव के नतीजे आएंगे इस दौरान हम बिहार के बारे में हर राजनीतिक अपडेट लेकर हाजिर होंगे पंकर जी हम पंवार से शुक्रवार राद दस बजे टीवी नाइन भारत वर्षपर